सोलन के नगरपरशित में भाश्वा दोरा कारेकरम का आयोजन किया गया जिसमें ओनलाइन माधन से मुख्य मंत्री जैरम ठाकों ने करोड़ों रुपए के सोगा दे जीला सोलन बासियों को देनी थी ये कारेकरम इसलिए ओनलाइन आयुजित किया गया क्योंकि कॉविट का संक्रमन ज़्यादा फैल रहा है कारेकरता कम से कम एकत्र हो और शोशल डिस्टेंसिंग बनी रहे इसके लिए ये कदम उठाय जा रहे हैं लेकिन उसके बाप जुद भी नगर परशिद हौल में कारेकरता आधिक संक्या में उपस्तित नजर आए शोशल डिस्टेंसिंग ना के बरावर रही यहां तक की कारेकरम के दुरान बिना मास्क के भी लोग बैठे नजर आए हौल के बाहर सनिटाइजर और थर्मल स्क्रिनिंग का प्रवंद किया जाना चाहिए था बे नजर नहीं आया जिससे साबित होता है कि राजनितिक कारेकरमों में करोना नहीं आ सकता है नियम केबल आम जनता के लिए बनाए जा रही हैं जब इस और विवस्ता के बारे में उपसित नेता कुशल जेटी से पुछा गया तो उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री करोड़ो रुपए की सोगात सोलन बासियों को दी है जिससे सबी बेहत खुश हैं लेकिन जहां ये कारेकरम आयुजद किया गया बहां मुख्य द्वार पर सैनिटाइजर और थर्मल स्क्रीनिंग का प्राप्धान होना चाहिए था जो यहां नजर नहीं आया है उन्होंने कहा कि इस चूक की बज़े से करोना फैल सकता है उन्होंने कहा कि ये एक बड़ी चूक है जो यहां नजर आ रही है जिसका जिला परशासन को ध्यान रखना चाहिए था लेकिन शायद बे बियस्तितिता की कारण इस बात का ध्यान नहीं रख पाए सब्सक्राइब करोना चाहिए था थोड़ी चूक हो सकती है बड़ा करण में व्यास्ता बहुत होती है प्रशाशन की त्यारियों में समय लग्या हुआ है थोड़ा भूल गयोंगे पर चलो इन फूचर इस चीज का ध्यान रखना चाहिए कि द्रवाजे के पर फूट जो डोचन तो लेना पड़ेगा तो मुझे आशा की इन फ्यूचर आटे इस चीजिकर फारत रखना चाहिए चौलो इंसान गल्ती का पुतला किसी से गल्ती हो सकती है उसके बारे में तो हम इसको सुदार ही जा सकता है और तो सिनी कुछनी किया जा सकता है इन फूचर इसम प्रादके